फिलहाल छब्बीस जनवरी आ रही है तो छब्बीस जनवरी स्पेशल हम लोग आज बनाए हैं tiranga dosa. तिरंगा डोसा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और ये जो dosa है ना, इसको हम लोग नेचुरल तरीके से ही बनाए हैं, मतलब कोई भी फूड कलर वगैरह यूज़ नहीं किए हैं। जो हमारी वेजिटेबल रहती हैं वेजिटेबल से ही ये जो कलर है इसमें दिए हैं। तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं tiranga dosa. तिरंगा डोसा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये चावल ली हूँ। चावल एक प्लेट के करीब है, अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। और जितना हमने चावल लिए हैं उससे हाफ प्लेट के करीब मैंने ये उड़द दाल ली हूँ। ये धुली हुई उड़द दाल है तो ये लिए हैं। सबसे पहले क्या करना है, एक बड़ा बर्तन ले, बड़े बर्तन में चावल को डालें, इसमें ही उड़द दाल डालें, इसमें ही पानी डालें और चावल और दाल को ना अच्छी तरह से धो दें। तो ये देखिए मैंने चावल और दाल को अच्छी तरह से धो दी हूँ। उसके बाद में क्या करना है, इनमें पानी डाल के कम से कम आठ घंटे के लिए ढक कर रखें। आठ घंटे में हमारी जो दाल और चावल है वो अच्छी तरह से भीग जाएगी। तो आठ घंटा हो गया है और हमारी दाल चावल जो है ना वो अच्छी तरह से भीग चुके हैं। देखिए आप देख सकते हैं दाल चावल कितनी अच्छी तरह से भीगी। उसके बाद में क्या करेंगे, हम लोग दाल चावल की पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो दाल चावल की पेस्ट बनाने के लिए क्या करें, एक मिक्सी का बर्तन लें। मिक्सी के बर्तन में ये जो दाल चावल है ना तो इनको डालें, इसमें ही थोड़ा सा पानी डालें और इनकी पेस्ट तैयार कर लें। तो आप देख सकते हैं हमारी जो पेस्ट है वो तैयार हो गई है। इस तरह से बाकी के जो बचे हैं दाल चावल उसकी भी पेस्ट तैयार कर ले। तो हमारी जो दाल चावल की पेस्ट है वो लगभग तैयार हो गई है। देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हम लोग तो ये जो पेस्ट है ना इनको तैयार किए हैं। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही स्वादानुसार नमक डालें और नमक डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से फेंट लेना है, मतलब कि अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो हमारी जो बैटर है वाइट बैटर वो बन गई है। हमारी डोसे की बैटर जो है वो तैयार हो गई है। देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद में क्या करना है, हमको कलर भी तो बनाना है ना। तो कलर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने क्या की हूँ, एक मिक्सी का बर्तन ले, एक मिक्सी के बर्तन में हरी धनिया को डालें। आप चाहे तो पालक की भी पेस्ट बना सकते हैं, पालक की भी पेस्ट से हरा जो कलर है ना वो आ जाती है। तो इसमें हरी धनिया डालें, इसमें ही दो मिर्ची डालें, मिर्ची को आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद में इसमें ही थोड़ा पानी डाल के इनकी पेस्ट तैयार कर ले। तो ये देखिए हमारी जो पेस्ट है वो तैयार हो गई है। उसके बाद में क्या करना है, इसी पेस्ट में जो वाइट वाला बैटर हम लोग बनाए थे तो वो वाइट वाला बैटर को डालें और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए आप देख सकते हैं हमारी जो ग्रीन कलर की बैटर है वो तैयार हो गई। उसके बाद में हम लोग ऑरेंज कलर की बैटर बनाएंगे। तो ऑरेंज कलर की बैटर बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, एक मिक्सी का बर्तन लें, मिक्सी के बर्तन में गाजर को डालें। देखिए इस तरह से कट करके गाजर को डालना है। तो ये कट करके मैंने गाजर को डाली हूँ, उसमें ही थोड़ा सा पानी डालें और इनकी भी पेस्ट तैयार कर ले। तो हमारी गाजर की बैटर जो है वो तैयार हो गई है। उसके बाद में क्या करना है, इनको एक प्लेट में डालें। उसके बाद में जो हम लोग वाइट वाला बैटर बनाए थे ना, तो वो वाइट वाला बैटर को गाजर के बैटर में डालें और दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। तो हमारी ऑरेंज बैटर भी तैयार हो गई है, मतलब कि हमारे पास में तीन बैटर जो है वो तैयार हो गई है। और जो हमने पहले बैटर बनाए थे ना, तो उस बैटर में आप थोड़ा सा पानी डाल के इनको हल्का सा पतला कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा थी। तो ये थोड़ा सा मैंने पानी डाल के इनको अच्छी तरह से पतला कर ली हूँ। हमारे तीनों बैटर जो है वो बन चुकी है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, dosa बनाएंगे। तो dosa बनाने के लिए सबसे पहले क्या करें, तवा को गैस में रखें। ये मैंने नॉन स्टिक तवा ली हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं। ये नॉन स्टिक तवा को क्या करें, गैस में रखें और इन्हें अच्छी तरह से गर्म होने दें। गर्म होने के बाद में क्या करना है, इनको गीला कपड़े में पोंछ लेना है ताकि हमारे जो हम बैटर डालेंगे तो वो जल्दी से जले ना, इसलिए क्या करना है, गीला कपड़े से पोंछ लेना है। तो इससे क्या हो जाती है, वो ठंडा हो जाती है। तो उसके बाद में पोंछने के बाद में क्या करना है, इसमें वाइट वाला बैटर पहले डालें। ये मैंने वाइट वाला बैटर डाल के इनको अच्छी तरह से फैला ली हूँ। देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से फैला ले। उसके बाद में इसमें ग्रीन वाला बैटर डालें और ग्रीन वाला बैटर डाल के भी इनको आसपास ये देखिए इस तरह से फैला ले। मैंने ग्रीन और वाइट वाला बैटर जो है वो डाल के फैला ली हूँ, आप देख सकते हैं इस तरह से फैला। उसके बाद में क्या करना है, ऑरेंज वाले बैटर डालना है और ऑरेंज वाले बैटर को भी डालकर ये देखिए इस तरह से गोल गोल फैला लें। तो हमारे तीनों बैटर हम लोग डाल दिए हैं। उसके बाद में क्या करना है, इनको ना अच्छी तरह से कम से कम एक से दो मिनट पका ले लो मीडियम गैस में। उसके बाद में तेल डालना है और तेल डालने के बाद में कम से कम तीस सेकेंड इन्हें इसी तरह से पकने दें। तीस सेकेंड के बाद में क्या करें, इन्हें निकाल ले। आसानी से ये निकल जाती है क्योंकि ये नॉन स्टिक पैन है। आप नॉर्मल पैन से भी निकालोगे तो भी ये इजीली निकल जाती हैं। तो इस तरह से निकाले और आप देख सकते हैं हमारी जो dosa है कितनी अच्छी बनी है, मतलब तीन कलर की कितना कलरफुल लग रहा है और दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही है। तो इस तरह से dosa बनाए, हमारी dosa जो है वो बन गई है। इनको हम लोग निकाल लेंगे और चटनी के साथ में गर्मा गर्म ही इन्हें खाने के लिए सर्व करेंगे। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से आसानी से आप tiranga dosa जो है वो बना सकते हैं। इस तरह से बनाए, खाएँ। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।